अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम fungus like protist को स्टडी करेंगे, यानी कि ऐसे प्रोटिस्ट जिनका बिहेवियर, जिनकी करेक्टरिस्टिक्स Fungi की तरह मिलती हैं। सो, हम जानते हैं कि प्रोटिस्टा के अंदर, किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो ना कि एनिमल हैं, ना plants हैं, ना Fungi हैं, बट साइंटिस्ट को समझ नहीं आई कि ये ऑर्गेनिजम्स किस कैटेगरी में फिट आते हैं। सो, जिन ऑर्गेनिजम्स पर साइंटिस्ट को समझ नहीं आई उन सबको उठा के उन साइंटिस्ट ने प्रोटिस्टा के अंदर डाल दिया। फिर फर्दर वहाँ पर क्लासिफिकेशन की गई, यानी कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनका बिहेवियर ज़्यादातर एनिमल की तरह था उन्हें एनिमल लाइक फंज प्रोटिस्ट कहा गया, जिनका बिहेवियर प्लांट की तरह था उन्हें प्लांट लाइक प्रोटिस्ट कहा गया। इसी तरीके से कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स थे जिनका बिहेवियर करेक्टरिस्टिक्स Fungi से मिलती जुलती थी, इसलिए उन्हें fungus like protist कहा जाता है। ओके, अब ये तो हम समझ गए कि प्रो प्रोटिस्ट में ऐसे प्रोटिस्ट जिनका बिहेवियर करेक्टरिस्टिक Fungi से मिलती होंगी उन्हें fungus like protist में रखा गया है, बट डेफिनेटली इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर Fungi की तरह कुछ similarities होंगी, बट Fungi से अगेंस्ट, Fungi के अगेंस्ट कुछ डिफरेंसेस भी होंगे, जिसकी वजह से इन्हें हमने Fungi के अंदर नहीं डाला बट प्रोटिस्ट के अंदर डाल दिया। ठीक है। सो fungus like protist में आपकी बुक के अंदर दो टाइप्स मेंशन हैं, slime mold और वाटर मोल्ड। आज के इस लेक्चर के अंदर हम slime mold को देखेंगे। slime mold क्या होते हैं? ये स्लाइम का मतलब निकला है जेली लाइक, ठीक है। सो इनकी अपीयरेंस मोस्टली जेली लाइक होती है। तो यहाँ पर मैं एक आपको पिक्चर दिखा देता हूँ। जंगल के अंदर मोस्टली यहाँ पर ऐसा लगता है कि जैसे किसी कुत्ते वगैरह ने वॉमिट की हुई है। सो एक्चुअल में ये कुत्ते की वॉमिट नहीं होती, ये slime molds होते हैं जिन्हें plasmodial slime mold कहा जाता है। सो इस तरीके से इनकी अपीयरेंस होती है, जेली लाइक होते हैं, स्लाइमी से नम से होते हैं, इसलिए इन्हें स्लाइम कहा जाता है। और मोल्ड निकला है Fungi से, यानी शुरू शुरू में इन्हें Fungi कंसिडर किया जाता था, बट ये Fungi नहीं है। सो इसी तरीके से myxomycota, लैटिन वर्ड में मिक्सो का मतलब भी स्लाइम ही है और माइकोटा Fungi के लिए यूज़ किया जाता है। सो इनका नाम भी Fungi से रिलेटेड है। slime mold की दो टाइप्स होती हैं, plasmodial slime mold, cellular slime mold. Plasmodial के life cycle को इसके आज के इस लेक्चर के अंदर हम स्टडी करेंगे, सेलुलर slime mold को नेक्स्ट लेक्चर के अंदर स्टडी करेंगे। सो जनरल करेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं कि slime mold कैसे fungus like protist हैं या कैसे इनकी इनके अंदर कौन सी similarities ऐसी हैं जिनकी वजह से हम समझते हैं कि ये Fungi के ज़्यादा करीब हैं। सो फंगस fungi लाइक या fungus like characteristics इनके अंदर कौन से आते हैं? सबसे पहला आ जाता है कि ये फ्रूटिंग बॉडी प्रोड्यूस करते हैं Fungi की तरह। Fungi की लाइफ स्टाइल life cycle के अंदर भी एक स्टेज आती है जिसमें fungi fruiting body produce करते हैं, जिसके अंदर spores बनते हैं। सो इसी तरीके से इनकी लाइफ साइकिल के अंदर अभी अभी हम देखेंगे थोड़ी देर के अंदर कि फ्रूटिंग बॉडी एक स्ट्रक्चर बनती है। फिर ये हेटेरोट्रॉफ्स हैं, यानी अपनी खुराक खुद नहीं बना सकते, fungi की तरह ये दूसरों पर डिपेंड करते हैं। फिर ये glycogen को as a food product store करते हैं fungi की तरह। और डिफरेंसेस की अगर हम बात करें, यानी डिफरेंसेस क्या हैं, पहला डिफरेंस आ जाता है कि slime mold की जो स्पेशली plasmodial slime mold हैं, इनकी लाइफ साइकिल के अंदर ज़्यादातर जो लाइफ साइकिल की स्टेजेस हैं उनके अंदर cell wall नहीं होती, इनकी सेल के अराउंड cell wall नहीं होती। सो, अगर cell wall present होती है, जो कि spores जब बनते हैं वहाँ पर cell wall होती है, अभी हम देखते जाएंगे इन चीज़ों को, तो वहाँ पर cell wall होती है तो वो cell wall cellulose से मिलकर बनी होती है, जबकि fungi के अंदर cell wall chitin से मिलकर बनी होती है। सो, पहले तो यहाँ पर ज़्यादा स्टेजेस में cell wall ही नहीं होती। सो spore के केस में जब cell wall होती है वो cellulose से मिलकर बनी होती है, काइटिन से मिलकर नहीं बनी होती। सो, इसलिए हमें इन ऑर्गेनिजम्स को fungi, Kingdom Fungi से निकाल कर प्रोटिस्टा के अंदर डालना पड़ा। ये डिफरेंस पहला आ गया। दूसरा डिफरेंस आ गया, ये मोटाइल होते हैं, यानी अमीबा की तरह ये ग्लाइडिंग मूवमेंट भी करते हैं, ग्लाइड करके मूवमेंट भी करते हैं, बहुत थोड़ी स्लोली मूवमेंट होती है बट मूवमेंट करते हैं। और ये अमीबा की तरह ही फैगोसाइटोसिस यानी फूड को engulf कर रहे होते हैं। सो ये भी डिफरेंस आ जाता है fungi से, ये इनका डिफरेंस आ गया, इसी वजह से fungi से निकाल के इन्हें प्रोटिस्टा के अंदर हमने डाल दिया। सो plasmodial slime mold का life cycle देखते हैं। प्लाज्मोडियल क्योंकि ये एक life cycle है तो कहीं से भी स्टार्ट हो सकता है। सो ये अपने life cycle के अंदर एक ऐसी स्टेज में होते हैं जहाँ पर इनकी अपीयरेंस amoeba सेल की तरह होती है। सो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये अमीबा सेल है, but this is not amoeba, ये एक इसकी अपीयरेंस की वजह से इसे अमीबा लाइक हम कह सकते हैं, बट ये एक plasmodial slime mold का सेल है, ये दूसरा plasmodial slime mold का सेल है, और ये एन नंबर यानी हैप्लॉइड है, क्रोमोसोम नंबर हाफ है, हैप्लॉइड है। सो ये दो सेल एक दूसरे के करीब आएंगे, फ्यूज़ करेंगे, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। सिमिलर प्रोसेस है, यहाँ पर एक्चुअल में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रही है। सो दो सेल इस तरीके से करीब आएंगे, इनका साइटोप्लाज्म फ्यूज़ करेगा, न्यूक्लियस आपस में मिलेंगे। सो यहाँ पर एन नंबर ऑफ न्यूक्लियस, यहाँ पर एन नंबर ऑफ न्यूक्लियस, जब नया सेल बनेगा, लार्जर सेल बनेगा, जिनके साइटोप्लाज्म, क्योंकि दो साइटोप्लाज्म आपस में मिल गए हैं, सो उनके अंदर दो न्यूक्लियसेस भी मिल गए हैं, दो न्यूक्लियस मिले हैं, तो यहाँ पर एक लार्जर सेल बना है विद डिप्लॉयड क्रोमोसोम। यहाँ पर क्रोमोसोम नंबर क्या है, डिप्लॉयड है। सो इस स्टेज को क्या बोलते हैं, जाइगोट, यानी कि दो स्मॉलर सेल मिले, एक लार्जर सेल बना, फर्टिलाइजेशन हुई, तो जो सेल बना उसे जाइगोट कहा जाता है। सो इस स्टेज में अगर आप देखें तो इन सेल के ऊपर cell wall भी नहीं है, ठीक है। अब ये जाइगोट को जब फूड मिलता रहेगा तो ये ग्रो करता जाएगा, यानी ये जो सेल है ये ग्रो करता जाएगा, बट इसके साथ साथ इसके अंदर माइटोसिस भी होगी, और माइटोसिस में हम जानते हैं कि क्रोमोसोम क्या होते हैं, मल्टीप्लाई होकर डिवाइड होते रहते हैं। सो यहाँ पर एक्चुअल में न्यूक्लियस जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा है, बट माइटोसिस के बाद साइटोकाइनेसिस होती है जनरली, यानी सेल भी दो में डिवाइड हो जाते हैं, बट यहाँ पर सेल डिवाइड नहीं हो रहा, यानी साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं हो रहा, जस्ट माइटोसिस हो रही है, न्यूक्लियस मल्टीप्लाई हो रहा है। सो यहाँ पर एक लार्जर सेल बनेगा जो सिंगल सेल है, बट उसके अंदर न्यूक्लियस आपको बहुत सारे मिलेंगे। So many nuclei are present here, बहुत सारे न्यूक्लियाई हैं, इसलिए इसे हम मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल कहते हैं और इस स्टेज को कहा जाता है plasmodium. सो, आपने कंफ्यूज नहीं होना, this plasmodium is different from parasite जो मलेरिया काज करता है। इसे इसलिए कहा, वो जो पैरासाइट plasmodium है उसे इसकी बेस पर नाम दिया गया है, क्योंकि इसके अंदर जो स्ट्रक्चर बन रही है, जो plasmodium मलेरिया काज करने वाला plasmodium है, उसकी लाइफ साइकिल के अंदर भी एक स्टेज आती है ऊकाइनेट, जिसके अंदर उसकी स्ट्रक्चर इस तरीके से हो जाती है और वो ग्लाइडिंग मूवमेंट कर रहा होता है। सो इस स्ट्रक्चर को बेसिकली plasmodium कहा जाता है, ठीक है। सो ये plasmodium बन चुका है जिसके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियसेस हैं और ये एक feeding stage है slime mold की लाइफ साइकिल के अंदर। खुराक मिल रही है, ये खा रहा है, न्यूक्लियसेस मल्टीप्लाई हो रहे हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल बन चुका है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है साइंटिस्ट के लिए, क्योंकि साइंटिस्ट ये एक लार्ज सेल है और इसे स्टडी कर रहे होते हैं साइटोप्लाज्म स्ट्रीमिंग के लिए, यानी साइटोप्लाज्म के अंदर क्या हो रहा है, मूवमेंट कैसे हो रही है, ये सारी इसे ईजिली स्टडी की जा सकती है क्योंकि ये एक लार्जर सेल है। सो लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें आसानी से इस सेल के अंदर देखी जा सकती हैं, ठीक है। ओके, इसके अलावा जो मैंने आपको शुरू में पिक्चर दिखाई वो इसी स्टेज के अंदर slime mold की इसी स्टेज की पिक्चर है जिसमें plasmodium यानी इतना बड़ा लार्ज एक सेल है जिसके अंदर बहुत सारी न्यूक्लियाई न्यूक्लियाई हैं। सो ये इस तरीके से ग्लाइडिंग मूवमेंट भी कर रहा होता है, ठीक है, जहाँ जहाँ फूड मिलता जाएगा। बट ज़ाहिर बात है फूड हमेशा तो वहाँ पर रहना नहीं है, इसने खा जाना है। सो फूड की जब कमी होगी तो क्या होगा, इसके न्यूक्लियस और कुछ सेल का जो हिस्सा है वो इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बनाना शुरू कर देगा जिसे फ्रूटिंग बॉडी बोलते हैं। सो, इस तरीके से एक डंडी से निकलेगी, उसके ऊपर एक राउंड सर्कल सा बनेगा यानी sporangium बनेगा। सो, ये स्ट्रक्चर जो होगी इसे फ्रूटिंग बॉडी हम कहेंगे। और नीचे जो सेल है उसके अंदर जो साइटोप्लाज्म है वो सिकुड़ना शुरू हो जाएगा, कुछ गैप्स बनना शुरू हो जाएंगे, बीच में से आर पार नज़र आना शुरू हो जाएगा। और न्यूक्लियस जो है, ये जो न्यूक्लियाई हैं ये मूव करेंगे फ्रूटिंग बॉडी की तरफ, और फ्रूटिंग बॉडी की तरफ जाने के बाद यहाँ पर इन न्यूक्लियाई के अंदर meiosis होगी। और meiosis में हम जानते हैं कि जब भी meiosis होती है diploid nuclei कन्वर्ट हो जाता है हैप्लॉइड में, ठीक है। तो यहाँ पर जो spores बनेंगे by the process of meiosis वो क्या होंगे, हैप्लॉइड होंगे, उनकी नंबरिंग हाफ होगी, हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम मौजूद होगा, ठीक है। सो यहाँ पर ये spores बन गए, यानी इन्हें, इन्होंने अपने आप को सर्वाइव करवाना है। जब फूड की कमी है फ्रूटिंग बॉडी बनेगी, spores बनेंगे। Spores क्या होते हैं, रेजिस्टेंट होते हैं, और जब भी फेवरेबल कंडीशन मिलेगी ये spores निकल कर germinate हो जाएंगे और इनसे नए ऑर्गेनिज्म जो हैं वो जन्म लेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर क्या हुआ, spores बने। Spores क्या हैं, sporangia, ये टूटेगा, spores रिलीज होंगे एनवायरनमेंट के अंदर। एनवायरनमेंट के अंदर जब इन्हें फेवरेबल एनवायरनमेंट मिलेगी तो ये बस्ट होंगे। बस्ट होने के बाद इनके अंदर से न्यू सेल्स निकलेंगे, जैसे कि ये हमारे पास सेल्स आ गए। और इसके अलावा सम टाइम इस तरीके के सेल्स भी निकलते हैं जिन्हें फ्लैजिलेटेड सेल्स हम बोलते हैं, यानी जिनके ऊपर फ्लैजेला प्रेजेंट होती है। मोस्टली ये जब वाटरी कंडीशन होती है वहाँ पर होते हैं ताकि ये आसानी से मूव कर सकें फ्लैजेला को यूज़ करके। बट ये इंटरचेंजेबल शेप्स हैं इनकी, यानी कि ये फ्लैजिलेटेड एमीबा शेप में भी कन्वर्ट हो सकते हैं। सो कंफ्यूज नहीं होना आपने, इस टाइप के सेल्स भी हो सकते हैं, इस टाइप के सेल्स भी हो सकते हैं। ये भी आपस में फ्यूज़ होकर फर्टिलाइजेशन होगी, जाइगोट बन के यही feeding stage में चले जाएंगे। सो ये एक life cycle था plasmodial slime mold का। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा।